हेलो दोस्तों, मैं सूरज कृष्णा डिजिटल स्कूल की तरफ से आपके लिए प्रस्तुत करता हूँ, The Curious Parent Book की हिंदी ओडियो बुक समरी, इस बुक में हर बात को बहुत ही सरल और सटीक उधारणों से समझाया गया है, विडियो शुरू करें उससे पहले आप चैनल को सब सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दें, इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और मेरा अगला विडियो आपको आसानी से और जल्दी मिल जाएगा, तो चलिए विडियो शुरू करते हैं बच्चा खाली एक तरह का होता है, सिरफ एक तरह का, और वो बच्चा हमें तब देखता है जब वो कुछ करने में व्यस्त होता है, कुछ ऐसा काम जो वो ना प्रशंसा के लिए कर रहा है, ना टौफी के लिए, ना किसी के डर के कारण, ये बच्चा ना किसी से जगडता ह ना लड़ता है, ना रोता है, ना मम्मी मम्मी करता है, ना पापा पापा करता है, बस अपने काम में मगन होता है, बच्चक एक ही तरीके का होता है, लेकिन ये बच्चक हो जाता है, फरस्ट आने के चकर में, मुबाइल देखने के चकर में, स्कूल में मैट्स, इंग्लिश, स इन सब में कहीं, माबाप को खुश करने के चक्र में. अगर आपके बच्चे हैं, या आप करना चाहते हैं, या परिवार में आप किसी बच्चों के साथ खेलते हैं, तो आईए चलिए मेरे साथ, इसे एक बच्चे को एकठे ढूंटे हैं. मैंने बहुत सारे ऐसे लोगों से बात की, जो मुझसे दस साल आगे थे, सकसेस्फुल लोग, उनसे पूछा कि अगर आप वापस जा सकते दस साल, तो आप क्या बदलेंगे अपनी जिन्दगी में, सबका, सबका मतलब सबका, एक ही जवाब था, कि यार हमें याद नहीं कि हम मारे बच्चे कब बड़े हो गए, हम उनके साथ बहुत समय नहीं बिता पाए, पैसे तो कमा लिये, लेकिन ये समय वापस नहीं ला पाएंगे, तो 2016 में मैंने डिसाइड किया, कि मैं अपनी बेटी को बड़े होते हुए देखूंगा, इसलिए नहीं कि उसको मेरी ज़रू पाएंगे, अन्देखी सी, मैंने किताबे पढ़ी, कोर्सिस किये, बहुत कुछ किया, और मैंने देखा कि माबाब आज कल बिजी हैं, बच्चों की जगा माबाब भाग रहे हैं, दौड रहे हैं, लेकिन अपने बच्चे के लिए सही चीज करना चाहते हैं, दूसरे छोर पर मा या बाब फ्री हैं, और वो बच्चे बे जितनी ज़रूरत नहीं उससे ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, ये सब देखते देखते करते करते, अपने पिछले पांच साल मैंने इसमें बिता दिये, आज मेरी बेटी छे साल की है, और मैं उसके साथ और अपनी वाई के स उनको ये सब रिसर्च ना करनी पड़े, अगर आप बच्चों के साथ कुछ भी समय बिताते हैं, तो ये कोर्स, ये आडियो बुक आपके लिए हैं, क्योंकि यहाँ पे कही हुई बात आपको याद आएगी, जब भी आप अगली बार किसी बच्चे से बात करेंगे, क्यों अगर एक बार बच्चों की धुनिया समझ में आ जाए, तो शायद बहुत असान भी, बहुत असान हो सकता है उसके बाद बच्चे पर एक ऐसी चाप छोड़ना, जिससे उसका फ्यूचर अच्छे के लिए बदल जाए, इसलिए आप या ओडी बुक याद करेंगे, चलिए शायद आप पूरे दिन सुनते होंगे, मेरे हर दोस्त जिनके बच्चे हैं वो परिशान है इससे, के ये बच्चे दो मिनट के लिए नहीं छोड़ते, बाथरूम चले जाओ तो दरवाजे पर खड़े हो जाते हैं, ममी, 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 ऐसा क्यों है, और हम करें तो क्या कर चले मैं आपको एक आहानी सुनाता हूँ जो कोविट की बदौलत सच हुई, तो कि पिछले साल जब हम सब घर से काम कर रहे थे, तो हमने सोचा के चलो पहाडों में जाके काम करते हैं, तो हमने पालंपुर में जो की हिमाचल में है, वहाँ पर अर्थ हाउस नाम की जगा ब के बीच में है, एक घर है, पेड है, एक जूला लगा है, और आस-पास बस खुली जगा है, यह जगा हमने मतलब मैंने, मेरी वाइफ ने, मेरी बेटी, हमने एक महीने के लिए बुक कर दी, और अपने दोस्तों को बोला आप भी आ जाओ, तो एक-एक हफते के लिए हमारे कहरी दोस्त अपने बच्चों के साथ वहां रुपने आए, हमने बहुत मज़े किये, दिन में नदी में नहाए और रात को तारे देखे, ओफिस का काम किया, और पाहडों पे भी चड़े, मज़े की बात यह है कि जब साथ दिन पूरे हो गए और जाने का समय आया, तो हर द जलतू की जिद नहीं, ये किसके बच्चे हैं, अब बच्चे तो वही हैं, वो तो पिछले साथ दिन में नहीं बदले, नए नहीं बने, बस बातावरन बदल गया है, एंवायरमेंट बदल गया है, यही बच्चे जो एक दो बेडरूम फ्लाट में ममी ममी पापा पापा कर हमारा शेहर का घर सुन्दर है, टीवी लगा है, लाइट्स लगी है, येलो, वाइट, दिवारे चम-चमा रही है, फ्लोर मार्बल से डखे है, कहीं कोई कोना नहीं है जहां सुराक भी छूट गया हूँ, खिडकियां बंद है, चिपकलियां बाहर है, अरे चीटियां भी नही हूसे से, कभी-कभी कॉक्रेज आ जाते हैं गलती से, तो उनके लिए हम पैस्ट कंट्रोल वालों को बुला लेते हैं, हमारा घर कन्वीनियंट है, लेकिन ऐसे घर में बच्चों को इंट्रस्ट करना मुश्किल है, इसलिए ये बच्चे ममी-ममी, पापा-पापा करते हैं, थोड़े बहिने पहले मैंने मेरी वाइफ ने सोचा कि अपनी बेटी के लिए एक बर्ड हाउस बनाते हैं, शायद कोई पक्षी आके रहे, हमने बीज खरीदे, कटोरी में पानी भरा, नेस्ट खरीदाया और अपनी बालकनी में लगा दिया, अब हम तीनों इंतजार किये क कोई पक्षी आएगा, थोड़े दिन निकल गए, कोई पक्षी नहीं आया, तो मेरे एक दूर के मित्र हैं, जो की पक्षीओं के साथ काम करते हैं, उन्हें मैंने फोन किया और पूछा, कि यार ये पक्षी नहीं आ रहे, तो उसने मेरे से सवाल पूछा, आप कौन से फ्लो पर रहते हैं, जहां बच्चो को खेलने जाने के लिए बड़ों की जरूरत पड़ती है, लिफ्ट लगी है घर के बाहर, खेलने के जगा पर गाड़ियां चलती है, पाक घर से दूर है, साइकल चलाने की जगा नहीं है, इसलिए बच्चे के साथ हमेशा किसी का रहना जरू जा नहीं सकता, कुछ कर नहीं सकता, तो कर सकता है तो ममी ममी पापा पापा वो वो करता है, अब हम शेहर छोड़ कर पाहड़ों में तो जा नहीं सकते, मेरे बोलने का ये मकसद भी नहीं है, मकसद है तो ये बताना कि वो बच्चा ममी ममी पापा पापा क्यों कर रहा है, इ एक स्विंग लगवा लिया है, एक रॉक्लेमिंग वॉल लगा दी, बहुत सारे प्लांट्स हैं जो मेरी बीवी ने घर में रखे हैं, जिसकी मिट्टी के साथ हमारी बेटी खेलती है, घर में मेरी बेटी कितनी भी गंदगी कर सकती है, जब तक वो उसको साफ करने में मदद भी करें, एक उसके लिए ड्रॉइंग का कॉर्नर बना दिया है, एक खुद की बुक की शेल्फ बना दिया है, हम काफी ज्यादा नीचे खेलने के लिए भी जाते हैं, तब जाते हैं, तो अपनी बेटी की पेस पर, बेटी की रफतार पर धुनिया को देखने की कोशिश करत सामने अंकल आंटी रहते हैं, जिनके लिए हमारी बेटी उनकी पोथी की तरह हो गई है, साथ में एक और फैमिली है, जिनका बेटा अठारा साल का है, तो कोविट में हमारा फ्लोर एक जॉइन फैमिली की तरह हो गया, दरवादे खुले रहते थे और हमारी बेटी एक घर स पर चड़ गई और लेट गई, दो मिनट लेटी रही, कुछ नहीं बोला, फिर एकदम से चिला के बोली, I can see the sky, I can see the sky, मेरी कामना है कि हम कहीं भी रहें, हमारे बच्चे दिन में खुला आसमान कैसा दिखता है, और रात में तारे कैसे दिखते हैं, ये कभी न भूले, ये Sun 1897 में एक Russian Scientist Ivan Pavlov ने एक बहुत important research पबलिश की, उनको अपनी research के लिए 1904 में Nobel Prize भी मिला, क्या थी ये research, और उसका हमारे बच्चों को mobile दिखा कर खाना खिलाने से क्या लेना देना है, गौर से सुनेंगे, तो बहुत लेना देना है, आज कल हर बच्चा खाना खाता है, क्य क्योंकि mobile दिखाते दिखाते किसी भी बच्चे को कितना भी खाना खिलाये जा सकता है, और मा, दादी, सब खुश हैं, क्योंकि बच्चा बिना शितानी किये, बिना नकरे किये, बस खाता चला जा रहा है, healthy बनेगा, बड़ा जल्दी होगा, अब इसमें क्या गलत हो सकता है सिर्फ एक गड़बड है, हमने अपने बच्चे के तन को तो देख लिया, उसके लिए खाना खिला दिया, लेकिन उसके मन को भूल गए, वो तन जो दिखता है, वो बढ़ रहा है, पर वो मन जो दिखता नहीं है, उसका इस तरह खाना खिलाने से क्या हल हुआ, क्या आपको हमारे माइन को सिगनल जाता है, कि खाओ, और खाने के थौट्स हमारे मन में आते हैं, रशियन साइंटिस्ट इवान पैवलोव की जिस रिसर्च के लिए उनको नोबल प्राइज मिला, उसका हमारे बच्चों के मन से बहुत तालुक है, साइंटिस्ट इवान पैवलोव ने एक चोटी सी टेस्ट इूब कुत्तों के मुह में डाल दी, इस टेस्ट इूब में सिलाइवा एकटा होता है, लेकिन उन्होंने जिब ध्यान दिया तो पता लगा कि कुत्तों को खाना देने वाले के फुटस्टेप्स, उनके कदम की आवाज सुनते ही उनके मुह में गंटी बजानी शुरू कर दी, शुरू में कुछ नहीं हुआ, लेकिन कुछ दिनों में सिरफ गंटी बजाने पर ही कुत्तों के मुह में सिलाइवा आने लगा, मतलब क्या हुआ, वोट अबन देर, ये हुआ कि कुत्तों का मन अब ट्रेन हो चुका था, कि गंटी सुनते ही हमें खाना मिलेगा, हमें भूक लगेगी, ये उनके मन में बस गया, इस रिसर्च के लिए इवान पैवलाव को नोबल प्राइज मिला, यही हम अपने बच्चों के साथ कर रहे हैं, उनको हम आज खाना खिला रहे हैं, मोबाइल दिखा कर, कार्डून दिखा कर, उनके ब्र खाने से ओवर एटिंग होती है, हम जुरूरत से ज़्यादा खाते हैं, सोचिए हमारा बचा बड़ा हो गया है, उसने खाने की प्लेट उठाई, ये चिप्स के पैकेट उठाई और टीवी आउन कर दिया, और अब वो बिना सोचे समझे चबाता चला गया, क्या होगा ऐसे बच्चे के तन को और मन को बड़ा होके, कितना अनहेल्दी होगा, क्या माइन की ट्रेनिंग हम उसमें आज पैदा कर रहे हैं, उसको मोबाईल दिखा कर, खाना खिला कर, मेरे एक दोस्त घूमने गए अपने बेटे के साथ, वहाँ भी उनका मोबाईल बंद हो गया, तो ज उन्होंने क्या कर दिया है, अपने बेटे के मन में कैसा रिलेशन्शिप बना दिया है, खाने का और मोबाईल का, ये रिलेशन्शिप तो उड़ना हमारे हाथ में है, हम रोख सकते हैं, अगर आपके घर में अपी मोबाईल दिखा कर खाना खिलाने की आदत बढ़ी हुई ह तो हो सकता है कि आपका पहला हफता बहुत मुश्किल जाए बच्चा रोएगा क्योंकि उसकी आदत है लेकिन एक बार उसको समझ में आ गया कि मुबाइल नहीं मिलने वाला है तो रोना बंध हो जाएगा बच्चा शायद थोड़े दिन खाना खाने से मना कर दे तो बच्चे का बहेवियर बदल जाएगा वो जिद करना छोड़ देगा और आप सफल हो जाएंगे इस अब में मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि मुबाइल फोन या टीवी दिखाना बिलकुल बंध कर देना चाहिए यह आजकल के जमाने में मुश्किल है और इसकी जरूरत भी नहीं है बंध करने की लेकिन मुबाइल फोन के साथ खाना खिलाना बंध कर देना चाहिए प्रशंसा के नुकसान आपका बच्चा कुछ पजल सॉल्व कर रहा था और उसने कर दी वो आपको दिखाने आया और आपने बोला अरे वाँ, तुम कितने स्मार्ट हो कितने होशियार हो आपने अपने साथ बैठे मितर को भी बताया अरे देखो, मेरे बेटे ने कितना अच्छा बजल सॉल्व किया है इसमें क्या गलत हो सकता है इस प्रशंसा का प्रेज का, क्या कोई नुकसान हो सकता है बहुत साल पहले एक researcher ने एक बहुत important सवाल पूचा उसने पूचा कि एक बच्चा जिसमें काबिलियत है वो क्यों failure को देख कर मायूस हो जाता है जबकि दूसरी और ऐसे बच्चे हैं जिन में failure के बावाजूत भी उससाब बना रहता है कि मैं दिये गए problem को solve करके रहूँगा इन दोनों बच्चों में क्या फर्क है ये सवाल ये researcher जिनका नाम कैरल डुएक था उसने पूचा और research किया उन्होंने school में जाकर ऐसे बच्चे ढूंडे जो छोटे छोटे failure पे आस छोड़ देते थे मतलब अगर उन्होंने maths की problem try की, नहीं हुई तो छोड़ दी एक दो बार ऐसा हुआ तो पुरानी maths भी थोड़ी भूल गए ऐसे बच्चों में से आधे बच्चों पर उन्होंने experiment करना शुरू किया और उन्हें समझाया कि वो सरफ इसलिए नहीं solve कर पा रहे है क्योंकि उन्होंने मेहनत कम किये उन्हें encourage किया और मेहनत करने के लिए कुछ महीनों में ये बच्चे math problem solve करने लगे और आगे बढ़े जबकि जो बाकी के आधे बच्चे थे जिनको ये नहीं समझाया गया था वो वहीं रह गई इस experiment से उनको confirm हुआ कि बच्चों को क्यों लगता है वो fail हो रहा है इससे बहुत फर्क पड़ता है अगर बच्चे को लगता है कि उसमे capability नहीं है शरमता नहीं है इसलिए वो fail हो रहा है तो वो fail होता रहेगा लेकिन अगर बच्चे को लगता है कि क्योंकि उसने मेहनत नहीं की है इसलिए वो fail हो रहा है तो वो बच्चा try करता रहेगा problem solve करने की एक और experiment में कैरल डवेक ने उन बच्चों को पकड़ा जो try करते रहते थे और problem solve करते रहते थे और उन्हें बोला कि problem solve करते हुए तो मारे मन में दिमाग में जो विचार आ रहे है वो बोलते रहो ऐसे बच्चे जो try करते रहते हैं solve करते रहते हैं उनके विचार सुनके कैरल डवेक ने जाना कि इन बच्चों को कभी लगता ही नहीं कि वो fail हो रहे है उनको बस मज़ा आ रहा है काम करने में और वो सोचते हैं कि ये नहीं चला चलो कुछ हो try करता हूँ आप सोच रहे होंगे लेकिन इस सब का प्रशंसा से क्या लेना देना है प्रेश से क्या लेना देना है बहुत लेना देना है कोई भी बच्चा ये सोच कर पैदा नहीं होता कि मेरे में इतनी ही काबिलियत है इससे जादा नहीं लेकिन प्रशंसा सबको अच्छी लगती है जो आपका बच्चा पजल सॉल्व करके आया था उसको आपने बोला तुम कितने काबिल हो कितने स्मार्ट हो वो खुश हुआ उसने सोचा मेरे अंदर काबिलियत है इसलिए मैंने ये पजल सॉल्व कर लिया अब कोई अगले दिन उसने कोई और पजल सॉल्व नहीं हो रहा है तो वो सोचेगा मेरे अंदर इतनी काबिलियत नहीं है कि मैं यह नया वाला puzzle solve करूँ मेरी कबिलियत इस puzzle से कम है जबकि फर्क सिर्फ मेहनत का है कबिलियत का नहीं कबिलियत वाला खयाल तो हमने सिर्फ अपनी प्रशंत सा से उसके दिमाग में डाल दिया है तो जब बच्चे ने puzzle solve किया हमारे पास आया अगली बार जब वो किसी पजल पर रटकेगा, तो सोचेगा क्यों और मेहनत करनी पड़ेगी. आपने प्रशंसा की, लेकिन काबिलियत की नहीं की, मेहनत की की. यह एक्चुली प्रशंसा नहीं है, प्रोच्चाहन है, एंकरेजमेंट है. जब प्रशंसा आउटकम की नहीं हो, लेकिन प्रोच्चाहन बन जाती है, इस प्रोच्चाहन बन जाती है, दूसरों से मदद मांगना आता है, नई-नई चीज़ें ट्राइ करना आता है. एक बहुत basic difference है प्रशंसा में और प्रोचाहन में praise में और encouragement में ये फर्क है मुझे अच्छा लगा को मुझे दिखा में बदलने का मुझे अच्छा लगा को मुझे दिखा में बदलने का आपको कैसा लगा ये important नहीं है important है कि आपने क्या देखा चलिए इनको किसी उधारन से example से समझ लें कि प्रशंसा और प्रोचाहन में क्या difference है प्रोचाहन है मुझे तुम पर गर्व है प्रोचाहन है तुमने बहुत मेहनत की तुमें खुद पर गर्व होना चाहिए प्रशंसा है मुझे तुमारी की drawing अच्छी लगी प्रोचाहन है अरे तुमने कितने सारे रंग यूज की अपनी drawing में मुझे इनके बारे में और बताओ प्रशंसा है मुझे अच्छा लगा कि तुम हमेशा समय पर आते हो प्रोचाहन है तुम हमेशा समय पर आते हो इससे हम class ठीक से शुरू कर पाते हैं प्रशंसा है तुम कितनी समझदार हो प्रोचाहन है तुमने महनक की तुम्हें अच्छा लगा होगा आप अपनी आंक बन कीजिए और इस तरहां से सूचिए प्रशंसा एक spotlight की तरह है जो आप बच्चे पर डालते हैं फिर जब आप चले जाते हैं तो spotlight भी आपके साथ चली जाती है लेकिन प्रोचाहन बच्चे के साथ रहता है आप चाहे आस-पास हो या नहीं प्रशंसा की जगा प्रोचाहन करना आसान नहीं है कठन है प्रैक्टिस ज़रूरी है प्रशंसा और प्रोचाहन का फर्क छोटा है पर important है इससे फर्क पड़ेगा कि आपका बच्चा कैसा बनेगा वो जो मुश्किलों से डर के आगे problem solve नहीं करेगा या वो जो मुश्किलों को देख कर खुश होगा कि चलो आज कुछ अच्छा करने को मिला जीनियस बच्चे जीनियस किसको कहते है मुझे तो ये जानके आश्चरे हुआ कि जीनियस की कोई scientific definition यानि परिभाशा है ही नहीं तो हमारे लिए एक definition बना लेते हैं कि जीनियस बच्चे का मतलब है एक बच्चा जिसमें असधारन योगता हो exceptional intelligence हो एक सवाल जिसको history में काफी importance दी गई है वो ये है कि जीनियस पैदा होते हैं कि बनाये जाते हैं लेकिन हमारे लिए सवाल किसी काम का नहीं है हमारे पास तो हमारा बच्चा है और हम तो ये समझना चाहते हैं कि उसकी योगता को असाधारन बनाये जा सकता है के नहीं तो चलिए सबसे पहले हम एक ऐसे व्यक्ति के बारे में बात करेंगी जिसका नाम शायद आपने सुना हो ये हैं टेनिस के मशूर प्लेयर एंड्रे अगासी अगासी आठ बार Grand Slam Champion रह चुके हैं और Olympics टेनिस गोल जीच चुके हैं उनके पिता जी ने अगासी को टेनिस बच्पन से सिखाया उन्होंने अपने घर के पीछे एक खुद से टेनिस कोड बनाया फिर उन्होंने खुद से एक ऐसी मशीन बनाई जो कि तेजी से टेनिस की गेंज भेंगती थी ताकि अगासी प्रैक्टिस कर सकें उन्होंने ये शर्त रखी कि हर रोज अगासी कम से कम पच्चे सो गेंदों को खेलेगा अगासी के पिता जी का मानना था कि जो लड़का छोटी उमर से हर रोज टेनिस की पच्चे सो गेंदे खेलेगा मतलब एक साल के 365 दिनों में दस लाख गेंदे खेलेगा उसको दुनिया में कोई नहीं हरा पाएगा और उनका कहना सच साबित हुआ अगासी वर्ल्ड नंबर वन प्लेयर बने आम तोर पे टेनिस में खेलाडी एक तरह के मिदान पे ही वर्ल्ड फेमस होता है अगासी दुनिया के पहले पुरुष बने पहले में बने जिन्होंने ग्रास कोट, क्ले कोट, हाड कोट तीनों में ग्रांट स्लैम टूर्णामेंट जीते लेकिन अब गौर से सुनिए क्योंकि मैं तब चौका जब मैंने उनकी आटोबाइग्राफी पड़ी उनकी किताब शुरू होती है इन लवजों से I hate tennis मुझे टेनिस से नफरत है अगासी ने लिखा कि कैसे उनको अपने पिता जी की बनाई गेन फैंकने वाली मशीन राक्षस की तरह लगती थी उनको लगता था कि वो राक्षस उनको खाना चाता है वो अपनी मा के साथ बैठना चाते थे दोस्तों के साथ खेलना चाते थे लेकिन नहीं कर पाई क्योंकि टेनिस खेलने से फुर्सत ही कहां थी अगासी वर्ल नमबर वन बने लेकिन उन्होंने ड्रग्स ली अपने पिताजी से बात करनी छोड़ दी उनका डैवोर्स हुआ और फिर उनकी रैंकिंग वर्ल नमबर वन से वर्ल नमबर 141 तक गिर गई ये तब तक चला जब तक उन्हें टेनिस से नफरत रही कहीं उनके सफर में उनको बच्चों के लिए कुछ करने का मन किया उन्होंने गरीब बच्चों के लिए एक स्कूल शुरू किया उस स्कूल को बढ़ाने के लिए पैसे इकठे करने के लिए उन्होंने tennis इस बार दिल से खेलना शुरू किया वो वापिस world number one बने इस बार लंबे समय के लिए उन्होंने वापिस शादी की और उनके दो बच्चे हुए जिनको उन्होंने tennis में नहीं डाला ये कहानी से मैंने ये सीखा कि हम बच्चे को genius बना सकते हैं लेकिन अगर हम बच्चे को जीनियस बनाएंगे उसकी मर्जी के खिलाफ तो उसके रिजल्ट्स भारी हो सकते हैं। तो फिर अब सवाल ये बना कि क्या बच्चों की मर्जी से उन्हें जीनियस बनाया जा सकता है। चलिए ये जानने के लिए इस बार हम चलेंगे मिलने लासलो पुलगर से। लासलो हंगरी देश के रहने वाले हैं जो की यूरप में है। उन्होंने अपना वक्त कॉलेज में 400 जीनियस की जिन्दगी पढ़ने में बिताया। और ये किताबे पढ़ने के बाद उन्होंने अपने दिमाग में तै कर लिया कि किसी भी स्वस्थ बच्चे को जीनियस बनाया जा सकता है। मज़े की बात ये है कि वो खाली किताबों पर नहीं रुके। उन्होंने अकबार में एक एड़टाइस्बंट दे दी कि मैं शादी करना चाता हूँ। एक ऐसी वाइफ ढूंड रहा हूँ जो ये विश्वास रखती है कि किसी भी स्वस्थ बच्चे को जीनियस बनाया जा सकता है। एक क्लारा नाम की टीचर ने उनके एड़टाइस्बंट का जवाब दिया और उन दोनोंने शादी कर लिए। सन 1970 में उन्होंने अपना प्रोजेक्ट शुरू किया। उन दोनों का ये मानना था कि अगर एक बच्चे को तीन साल की उमर से पढ़ाना शुरू किया जाए और छे साल की उमर से किसी एक विशेश चीज में प्यार से पढ़ाया जाए, स्पेशलाइजेशन दी जाए, तो कोई भी बच्चा जीनियस बन सकता है। उनकी पहले बच्ची थी उनकी बेटी Zuzuzah। किस शेत्र में उसको जीनियस बनाया जाए, उसके बारे में उन्होंने बहुत सोचा। और फैनली Čेस को चुना, शेत्रंज को चुना। पहली बेटी जुरुजा के बाद उनकी दो और बेटियां हुई उनको भी चेस सिखाई उनकी तीनो लड़कियां जीनियस बनी तीनो उनको विश्व में पोलगर सिस्टर्स के नाम से जाना जाता है जुरुजा सबसे पहले वर्ल्ड चेस चैंपियन बनी दूसरी बेटी सोफिया ने चेस उलम्पिक्स में गोल जीता और उनकी सबसे चोटी बेटी जुडित को आज तक शतरंज में महिलाओं का सबसे बढ़िया खिलाडी माना जाता है उन्होंने मैगनस कालसन, कैस्पर आउ, आनन्द विश्वनाथन और 8 World Men Champions को हराया है सबसे जरूरी बात यह निकली कि यह तीनों लड़कियां खुश थी उन्होंने शादी की, बच्चे कीए और आम लोगों की तरह जिंदगी भी बिदाई उनकी बेटी जुडित ने बोला कि चेस उनके लिए खेल की तरह रही उन्हें खेलने में मज़ा आता था, तो वो खेलती गई इस तरहां लाजलो पोलगर और उनकी पतनी क्लारा ने साबित किया कि जीनियस बनाए जा सकते हैं और खुश जीनियस, हैपी जीनियस बनाए जा सकते हैं एक एक्जामपल हमारे देश भारत में भी प्रसिद है आपने मूवी दंगल शायद देखी होगी वो मूवी हर्याना के पहलवान महावीर सिंग फोगट के परिवार के बारे में है कि कैसे उन्होंने अपनी बेटियों में पहलवानी की योगित डाली आज मेरी बेटी दिया छे साल की है जब वो पैदा हुई थी तो मैंने जीनियस बच्चों के बारे में बहुत बड़ा और मुझे इतना समझ में आया कि अगर हम जीनियस बच्चा पालना चाते हैं तो उसके लिए माता पिता को बहुत मेहनत करनी पड़ेगी इतनी मेहनत करने का मन मेरा तो नहीं था शायद आपका हूँ तो आप कर सकते हैं बस एतना ध्यान रख्ये कि अगर आप चाते हैं कि बच्चा योगिता पाने के साथ लाइफ में खुश भी रहे तो बच्चे की मेहनत उसकी मर्जी से होनी चाहिए दिल से होनी चाहिए जो कर रहा हूँ उसको पसंद हूँ जीनियस बनने के लिए ज़रूरी है कि बच्चा जो माबाप बताएं वो थोड़ा फॉलो करे उसके लिए बच्चे को माबाप पे भरोसा होना ज़रूरी है लेकिन क्या parents भरोसे लाइक हैं ये जानेंगे हम अगले चैप्टर में बच्चे का भरोसा जिन्दगी में आपके और आपके बच्चों के बीच सबसे इंपॉर्टेंट जीज क्या है क्या है जो आप कभी भी नहीं खोना चाहेंगे चाहे कुछ भी हो जाए वो है भरोसा जब तक आपको आपके बच्चों पर भरोसा है और आपके बच्चों को आप पर तब तक कुछ भी हो जाए आपको पता है कि आप दोनों का रिलेशनशिप आपका संबंद सही रहेगा आप एक दूसरे से कुछ भी बात कर पाओगे और सबसे ज़रूरी ये कि आपको लगेगा कि हम एक दूसरे के साथ हैं लेकिन यही भरोसा हम बच्चों का हर रोज तोड़ते हैं कभी कुछ ऐसी चीजों के लिए जो हमें बच्चे के लिए सही लगती है कभी-कभी थोड़ा सा अपने स्वार्थ के लिए और कभी-कभी ऐसे ही बिना ज्यादा सोचे समझे बेटा चलो घर चलो खेलने का समय खतम हो गया है मुझे और खेलना है पापा अरे बेटा पाक बंद हो रहा है वाच्पन अंकल कह रहे हैं सबको बच्चा रुक तो जाता है और आपके साथ पाक से बाहर जाना शुरू भी हो जाता है लेकिन उसकी नजरे देख तो रही है कि बाकी बच्चे अभी खेल रहे हैं पाक में उनको तो सिक्यूरिटी एंकल कुछ नहीं कहते कभी-कभी जूट उस समय के नहीं होते लेकिन आगे के प्रॉमिस के होते है ममी आइस क्रीम खानी है बेटा कल खाएंगे और वो कल तब तक नहीं आता तब तक बच्चे को वो आपिस याद ना जाए काफी सारे जूट बच्चों की भलाई के लिए होते है पापा फोन देखना है बेटा बैटरी खतम हो गई है तुम खुद से खिल लो और पाँच मिनट के बाद पापा उसी फोन पर दोस्ते बात कर रहे है ममी टॉफी खानी है बेटे टॉफी खतम हो गई लेकिन बेटे को तो पता है किचन में कौन से डबे में छिपाई हुई है टॉफी इसके दो नुकसान है पहला नुकसान यह कि बचा सोचता है कि जूट बोलना ठीक है ओके है अगर स्वार्थ के लिए बोलना पड़े तो बोल दो तो हो सकता है धीरे धीरे बड़े होते हुए वो आप से और दूसरों से ऐसे छोटे छोटे जूट बोलना शुरू हो जाए बेटा क्या कर रहे थे पापा मैं पढ़ा ही कर रहा था जबकि वो कॉमिक पढ़ रहा था बेटा कहां गए थे ममी मैं गाडन गया था जबकि वो दोस्तों के साथ कहीं और ही घूम रहा था ये पहला नुकसान है कि हमने बच्चों को सिखा दिया कि जूट बोलना ठीक है दूसरा नुकसान इससे भी बड़ा है वो भरोसे का है कल हम बच्चे को बोलेंगे पढ़ा ही करो तो हमारे लिए जीवन में अच्छा है बच्चा सोचेगा क्या पता ममी जूट बोल रही हो जब यही बेटी बड़ी होगी और मानिया आप उससे बोलेंगे बेटी ये लड़का ठीक नहीं लग रहा इससे शादी मत करो सोच लो थोड़ा तो वो सोचेगी लेकिन सोचेगी कि शायद ममी अपने स्वार्थ के लिए जूट बोल रही होगी मैं ममी पर भरोसा नहीं कर सकती क्योंकि वो भरोसा हमने बहुत साल छोटे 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 जूट बोलकर तोड़ दिया है ऐसे जूट जिनको बोलकर हमारा उस वक्त तो काम चल गया लेकिन लंबे समय में काम बिगड़ गया लेकिन करें तो क्या करें क्योंकि ये जूट भी जरूरी किसम के लगते हैं अरे घर पहुंचना है घाडन से रोटी बनानी है, खानी है सोना है, सुबा स्कूल जाना है आइसक्रीम से टॉफी से धान्थ खराब होते हैं मॉबाइल से आँके खराब होती है अब जूट ना बोलें तो करें क्या सच बोलिए ये बोलना कि अब घर जाने का समय है हमारा घर जाने का नियम है साथ बचे का कि हम घर पहुँचेंगे और फिर प्यार से बढ़ मजबूती से बच्चे का हाथ प्रकड़ कर घर की तरफ जाईए आइसक्रीम नहीं खा सकते तॉफी नहीं खा सकते क्योंकि इससे दान्थ खराब होते हैं ये जंक फूड है मुबाइल नहीं देख सकते क्योंकि इससे आँखे खराब होती है अब रोता है बच्चा तरोने दे जब उसको पता चलेगा कि रोने से मुबाइल नहीं मिलेगा तो चुप हो जाएगा जूड बोलना आसान है सच बोलना कठिन लेकिन जैसे जूड बोलने के दो बड़े नुकसान है सच बोलने के दो बहुत बड़े फाइदे है जब हम बच्चे को वजा बताते हैं चीजों की तो बच्चे का ग्यान बढ़ता है नौलिज बढ़ती है खुद से सोचने की श्रमता बढ़ती है बच्चा पूछता है क्यों नहीं दे रहे हो और हमें बताना पड़ता है कि टॉफी में मीठा होता है तो तुमारे लिए दांदों के लिए अच्छा नहीं है वो और सवाल पूछता है या हमें और बताना पड़ता है ये पहला फाइदा है दूसरा फाइदा, इससे बहुत बड़ा है हमारी, हमारे बच्चों से बाच्चीत शुरू हो जाती है असली बाच्चीत टॉफी क्यों नहीं खानी चाइके गर जाना क्यों जरूरी है ये सब असली बाच्चीत है जो चाये उस समय थोड़ी मुश्किल लगे लेकिन लंबे समय में हमें बच्चों के करीब ले जाती है कितना अच्छा है कि एक छोटे जूट की जगा आपने बच्चे से खोले दिल से बात कर सकते हैं बस हमें इतना देखना है कि हमारे पास हमारे बच्चों से उतनी बात करने का समय हो आप पर दुनिया में सबसे ज्यादा भरोसा आपके बच्चे करते हैं सबसे ज्यादा तो अगली बार आप डॉक्टर के पास बच्चे को इंजेक्शन लगवाने के लिए लेके जाएं और बच्चा पूछे के मम्मी क्या दर्द होगा तो छोटा सा जुट बोलने की जगा हो सके तो सच बोलिये और बच्चे का भरोसा खोने की जगा उस समय को बच्चे से बात करने के लिए इस्तमाल कीजिए बच्चों की पढ़ाई पेरेंट्स काफी बार पूछते हैं कौन सा स्कूल चूज करें ए वाला या भी वाला ये अच्छा है कि वो अंत में स्कूल वही चूज कर लेते हैं जो घर के पास हो या जो दिखता अच्छा हो अरे यार फ्लैट थोड़े खरीद रहे हैं कौन सा बोर्ड चूज करें CBSE, ICSE या इंटरनाशनल बोर्ड इसका जवाब भी मिल जाता है कि अगर आप चाहते हैं कि बच्चा IIT करे तो CBSE में ही रखो अगर फॉरण जाना है तो इंटरनाशनल करिकुलम मतलब बच्चा क्या करेगा जिंदगी में कहां जाएगा 10-15 साल के बाद वो भी डिसाइड हो रहा है आज 6 साल की उमर में स्कूल एड्मीशन के टाइम पर तो आज हम स्कूल चूज करने के बारे में बात नहीं करेंगे हम इस पे बात करेंगे कि बच्चे को स्कूल भेजते क्यों है क्या आपने खभी खुद से सवाल पूछा है आप कह सकते हैं कि भाई पूरी दुनिया भेजती है तो हम भी भेजते हैं इसमें सवाल जवाब वली क्या बात है बात तो है क्योंकि चाहे दुनिया भेजती हो लेकिन फिर भी भारत में 50% से जादा इंजीनियर बेरोजगार है तो एक बार विचार कर लेना चाहिए कि बच्चों को स्कूल क्यों भेजते हैं एक वज़ा है कि माबाप को भी समय चाहिए उनको भी खाम है इसलिए बच्चे स्कूल जाते है कम से कम आधा दिन तो मिलता है शांतिका ये काफी practical कारण है दूसरा ये कि सब बच्चे जाते हैं अब हमारा बच्चा घर में क्या करेगा ये बात भी सही है हम आज कल nuclear families में रहते हैं छोटे-छोटे परिवारों में तो अगर सब बच्चे स्कूल जाते हैं तो शायद हमारे बच्चे को भी जाना चाहिए और माथा-पेता को भी पढ़ाना नहीं आता और पढ़ना जरूरी है कि बच्चे पढ़ने के लिए स्कूल जाते हैं तो क्या होती है ये पढ़ाई जो करने बच्चे स्कूल जाते हैं पढ़ाई एक तरह से देखा जाए तो दुनिया का ग्यान है knowledge है जो कहते हैं कि स्कूलों में बताया जाता है maths, science, English, geography history ये घ्यान की शुरुवात तो A, B, C और 1, 2, 3 से होती है लेकिन इसका कोई आंत नहीं है कितना भी घ्यान दिया जा सकता है endless है और आज कल के जमाने में useless भी आज से 30-40 साल पहले तक ग्यान का महत्ता जादा था importance थी लेकिन अब हर दिन knowledge की ग्यान की importance कम हो रही है दुनिया पहले से बहुत तेज रफ़तार से बदल रही है खेती बाड़ी इंसानों ने 10,000 वर्ष पहले शुरू की machines 300 साल पहले आई computers को आए 50 साल ही हुए है और mobile तो आजकल सबके हाथ में है दुनिया बहुत तेजी से बदल रही है लेकिन हमारा पढ़ाने का तरीका वहीं अटका है बाबूओं की नौकरियां computer खा रहा है तो फिर जो नौकरी बच जाती है वो यह तो है security guard की या खाना delivery करने वाले की या फिर भचती हैं वो नौकरियां जिन में खूब दिमाग दोड़ाना पड़ता है खुद से सोचना पड़ता है और हमारे काफी स्कूल अभी तक ज्यान बांटने में ही जुटे हैं स्कूल में टीचर क्लास के सेंटर में खड़ी है कुछ बोल रही है पचास बच्चे सुन रहे हैं समझ में चाहे कुछ ना आ रहा हो ट्रिग्नोमेटरी पढ़ाई जा रही है किताबों में लेकिन कुछ बनाने में उसका इस्तमाल नहीं हो रहा स्कूल की परीक्षा में कौन से सवाल आने है यह पुराने साल के पेपर देख कर पता है शब्द पता है परिभाशाएं याद हैं लेकिन उनकी समझ नहीं है इसलिए ट्यूशन भी चालू है जो बच्चों के खेल का समय है वो ट्यूशन में जा रहा है अगर स्कूल में पढ़ाई हो रही हो थी तो ट्यूशन की क्या जरूरत प्रशन खाली वो ही है जिनका एक जवाब हो सकता है जिनकी मार्किंग करनी भी टीचर के लिए असान हो शायद कंप्यूटर आटोमेट कर दे ऐसे ग्यान वाले प्रशनों का आजकल के गूगल के जमाने में क्या फाइदा अच्छे बच्चे वो जो टीचर की बात तुने बच्चा जब तक बिना सवाल पूछे पढ़ता जाए तो ठीक है ज्यादा सवाल पूछे तो प्रब्लमाटिक है ऐसे स्कूल से जो बच्चे निकलेंगे वो आज से 10-20 साल के बाद क्या करेंगे सीखने की जग्यासा बच्चों में पैदा होने से होती है वो खुद से चलना सीखता है, खुद से बोलना सीखता है आज कल के स्कूल इस जग्यासा को खतम करते है उसको ये बता कर कि तुम बैठो, हम तुमको बताएंगे बच्चे एक घंटा math सीखेंगे, एक घंटा science सीखेंगे, एक घंटा English सीखेंगे जैसे ही बच्चे को किसी चीज में interest आना शुरू हुआ, period change जैसे के बच्चे का interest एक tube light की तरह है, जो के स्कूल पूरा दिन on-off करता रहता है अगर एक टॉपिक खतम हो जाए, तो उसके बारे में पढ़ाई खतम, आप और नहीं पढ़ सकते आप ये बताईए कि एक उमर के बच्चों को साथ में एक क्लास में डालके क्या फाइदा हम जब अपनी नौकरियों में काम करते हैं, तो एक दूसरे की उमर देके नहीं करते आज कल 25 साल के यूथ CEO हैं और 50 साल के लोग उनको रिपोर्ट करते हैं एक उमर के बच्चे एक दूसरे से जाधा नहीं सीख सकते लेकिन अगर स्कूल में एक ही क्लास में अलग-लग साल के बच्चे हों, साथ में पढ़ें तो एक दूसरे से सीख सकते हैं, छोटा बच्चा बड़े से सीख सकता है, बड़ा बच्चा छोटे की मदद कर सकता है ऐसे स्कूल ढूंडिये ऐसा स्कूल जहां बच्चों को पढ़ाया नहीं जाए बढ़ सिखाया जाए जहां वो अध्यापक से नहीं एक दूसरे से सीखें ऐसा स्कूल हर जगा नहीं होता परंतु काफी बार ऐसे अध्यापक मिल जाते हैं जिनका ऐसा विश्वास होता है, कि बच्चे समझदार हैं, उनको पढ़ाना नहीं है, सिखाना है. अगर सिखाने वाला स्कूल ना मिले, तो सिखाने वाला टीचर ढूँड़िये, बच्चे को ऐसे स्कूल बेजिये, बच्चों को स्कूल जरूर बेजिये, बस ये ध्यान रखिये, कि सबकुछ पढ़ने के चकर में उसकी सीखने की जिग्यासा खतब न हो रही हो. क्या मार खाने से बच्चा सुधरता है? इसके बारे में जानेंगे अगले चैप्टर में एक दूंगा लगा के काफी लोगों को लगता है कि बच्चे मारने से सुधर जाते हैं क्या ये सच है? हम फीलिंग्स पर नहीं जाएंगे कि मारना नहीं चाहिए बच्चे को तकलीफ होती है, देखने वाले क्या सोचेंगे ये सब फीलिंग्स हैं, भावनाएं हैं हम स्टाटिस्टिक्स को देखेंगे, आंकड़ों को देखेंगे उसके लिए हमें सन 1971 में स्वीडन जाना पड़ेगा जहां पे एक पिता ने अपनी तीन साल की बेटी को इतना मारा कि उसकी मृत्यू हो गई आप सोचेंगे, कि अरे नॉर्मल लोग इतना नहीं मारते तो हम इसकी बात क्यों करें मैं ऐसा उधारन, ऐसा एक्जामपल इसलिए दे रहा हूँ जिसने माता पिता को बच्चों को मारना बंद कर दिया इंटरस्टिंग बात आती है अब जब यह हुआ तो बहुत लोगों ने कहा कि बच्चों को मारना बंद कर देंगे तो बच्चे बिगड जाएंगे और कुछ सालों में क्राइम बढ़ जाएगा लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ स्वीडन में क्राइम नहीं बढ़े आज 40 साल हो गए है और स्वीडन में कम हुआ है तो सिर्फ यूथ, सुसाइड और ड्राग यूजेज तो हम बच्चों को क्यों मारते हैं शायर आप नहीं मारते होंगे लेकिन बहुत लोग मारते हैं यूएस जैसी कंट्री में एक तिहाई लोग बच्चों को मारते हैं ये डिटा बोलता है क्यों मारते हैं सबसे कॉमन जवाब ये मिलता है कि बच्चे ने शेतानी की इसलिए लेकिन शेतानी की तो हम प्यार से भी समझा सकते हैं, कुछ और भी कर सकते हैं, तो मारना क्यों है? मेरे दिमाग में दो ही कारण आते हैं. पहला कारण ये कि मारने वाले का खुद पे नियंत्रन नहीं है, सेल्फ कंट्रोल नहीं है, और उसने गुस्दे में एक दो लगा दी. अब बच्चे पालना असान काम होना चाहिए, लेकिन है नहीं, तो कभी-कभी गुस्दा भी आ जाता है. अगर आपको लगता है कि मारना गलत है, लेकिन गुस्दे में मार देते हो, तो आपको खुद पे ही ध्यान देना है, क्योंकि इससे बच्चे का कुछ लेना देना नहीं. दूसरा कारण ये है कि मारने वाले को लगता है कि मारने से बच्चे सुधर जाते हैं. बारना जरूरी है. अगर मारेंगे तो जो शेतानी बच्चे ने की, वो बंद हो जाएगी. बच्चा सुधर जाएगा. अब मारने के कारण उस घड़ी में तो शेतानी रुक जाती है, लेकिन ये तो डर के कारण है. लंबे समय में पिटाई का क्या असर होता है? क्या बच्चा सुधर ता है? आईए इसको देखते हैं. पिछले 50 सालों में इस प्रशन पर बहुत रिसर्च हुई है. एक रिसर्च में उन्होंने दो तरह के बच्चे लिए. एक जिनकी पिटाई होती थी, और एक जिनकी कभी पिटाई नहीं हुई. दोनों बच्चों को MRI मशीन के साथ जोड़ा गया, और उनको फोटोस दिखाई गई. हस्ती हुई फोटो और धमकी वाली, दोनों तरह की. MRI मशीन जो सीधा दिमाग से सिगनल पड़ती है, उससे देखकर रिसर्च ने थाबित किया कि जिन बच्चों को मार पड़ती थी, उनका ब्रेन धमकी वाली फोटो देखकर बहुत ज्यादा अक्टेव हो गया. वो बच्चे चेंतेद हुए, और ये साबित हुआ कि पिटाई का दिमाग पे लंबा असर होता है. 1997 की एक दूसरी रिसर्च, जो 6-9 साल के बच्चों पिकी गई, उससे ये साबित हुआ कि जो बच्चों की पिटाई होती थी, उनका बेहेवियर दो साल के बाद ज्यादा असमाजिक हो जाता है. ऐसी बहुत सारी रिसर्च हुई. फिर 2016 में एक रिसर्चर ने 1,60,000 बच्चों पिकी गई, 50 साल की रिसर्च को इकठा किया. उन सब को जोड़ा तो ये साबित हुआ कि मारने के कारण बच्चों में डिप्रेशन, अनापिनेस, चिंता, ड्रग्स और दारू का इस्तमाल ये सब बढ़ता है. ये क्यों बढ़ता है? इसकी भी तीन वज़ा रिसर्च ने बताई. पहली वज़ा है, माबाप के रिष्टे का पिटाई के कारण कमजोर होना. दूसरा, एक केमिकल जिसका नाम कॉटिसोल है, उसका बच्चे के शरीर में बढ़ना. और तीसरा, कि दिमाग में एक जो हमारा हिस्सा है, जो टेंशन से डील करने में मदद करता है, उसका पिटाई की कारण कम होना. तो ये 50 साल की रिसर्च ने साबित किया, कि मारने के नुकसान है. अब नुकसान तो बता दिये, लेकिन हम तो फाइदे ढून रहे थे. तो मारने के फाइदे है क्या, कोई भी फाइदा है? आज तक पूरी दुनिया में कोई भी रिसर्च ये साबित नहीं कर पाई है, कि मारने का कोई भी फाइदा है. पिटाई करने का कोई भी लॉंग टम फाइदा, आज तक कोई रिसर्च नहीं निकाल पाई है. जब बच्चे की पिटाई होती है तो हम बच्चे को कहना चाहते है कि तुमने कुछ गलत किया है ये सही नहीं है लेकिन बच्चों को महसूस होता है कि मेरे माबाप मुझसे गुस्सा है और मुझे प्यार नहीं करते वो ये connection नहीं कर पाते मार का और वहवार का एक question जो बहुत सारे parents पूछते हैं वो ये है कि अगर मारे नहीं तो क्या करें इसके बारे में भी बात करेंगे मारने से बच्चे डर जाते हैं लेकिन डर तो बहुत तरीके के होते हैं आईए एकठे अगले chapter में बच्चों के डर को समझते है हमारे डर आपने ये सीन काफी बार देखा होगा शायद आपके साथ हुआ भी हो एक बच्चा सड़क पे एक स्ट्रीट डॉग को हाथ लगाना चाता है लेकिन माता पिता बोलते हैं अरे मत करो, मत हाथ लगाओ काट लेगा मुझे इस जगा एक एकस्पेरिमेंट करना बहुत अच्छा लगता है जब भी मैं किसी से मिलता हूँ जिसको कुतों या बिलियों से डर लगता है तो मैं उनसे पूछता हूँ आपको ये डर क्यों लगता है सबसे ज़्यादा लोगों का जवाब होता है कि उन्हें नहीं पता तो मैं उनसे थोड़ी और बात करता हूँ और मैं पूछता हूँ कि क्या आपके माता पिता में से किसी को कुते बिलियों से डर लगता है तो फट जवाब आता है हाँ, हाँ, मेरी ममी को डर लगता है तो आपको डर क्यों लगता है सिर्फ इसलिए क्योंकि जब आप छोटे थे तो आपकी ममी ने अपना डर आपको दे दिया और अब आप अपना डर आगे अपने बच्चों को दे रहे हो सौ साल पहले आपकी नानी की ममी को एक कुट्टे ने काटा था तब से नानी की ममी डर गई फिर नानी डर गई फिर मम्मी डर गई फिर आप डर गई और फिर अगर आपने न रूका तो आपके बच्चे भी डर जाएंगे बिना जाने क्यों ये सब जाने अंजाने में हो जाता है कुछ कुटे बिलियों के लिए कुछ बाहर खेलने जाने के लिए कुछ स्पाइडर्स के लिए, कभी छिपकलियों के लिए हम अपने डर अपने बच्चों को पास कर देते हैं कभी-कभी हम किसी चीज से नहीं डरते लेकिन हम बच्चों को डरा देते हैं जैसे अंधेरे से हम बोलते हैं रात को के सो जाओ, वरना लाइट बंद कर दूँगा, भूज आ जाएगा, छोटे बच्चों के मन पर इस बात का असर पड़ता है, कभी-कभी जिन्दगी भरका, बच्चे को दस मिनट जल्दी सुलाने के लिए, यह बहुत बड़ा मूल्य है, यह बच्चपन के डर बेवज़ा होते हैं, और इन्हें निकलने में कभी-कभी समय लग जाता है, फियर यानि डर खाली पेरेंट से नहीं आते, टीवी एक और माध्य में जहां से डर आ सकता है, टीवी पर बच्चे ने कोई मूवी देखी जिसमें पुलिस मार रही है, तो बच्चा पुलिस है डर सकता है, लेकिन फियर्ज होना डर होना नॉर्मल है, मुझे, आपको और लगबग सब लोगों को किसी ना किसी चीज का फियर होता है, डर एक एमोशन है, एक फीलिंग है, जो हमारे अंदर इसलिए है क्योंकि ये हमें सर्वाइव करने में मदद करती है, हमें डर लगता है जब हमारा ब्रेन किसी चीज को खतरनाक परसीव करता है, हमारे ब्रेन में एक पार्ट है, जिसका नाम है एमिकडाला, वो हमें सिगनल देता है क्या डर जाओ, अगर धुआ स्मेल किया तो सिगनल आएका डर जाओ, फिर जो हमारा एक और पार्ट है ब्रेन का, जिसे हिपो कैंपस कहते हैं, वो रियालिटी को एनलाइज करता है, कि ये धुआ कहां से आ रहा है, ये स्मेल कहां से आ रही है, क्या कोई बड़ी आग लगी है, किसी ने बस सिगरेट फैंकी है, छोटे बच्चों में ये सब पार्ट्स फुली डेवलप नहीं होते, इसलिए बच्चों को मुश्किल होती है समझने में, कि कौन से खत्रे असली हैं और कौन से नहीं, यहां हम बच्चों की मदद कर सकते हैं, पहली मदद तो यह है कि हम उनके दिमाग में बेवजा का कोई डर न डालें, कुट्टे का, बिल्ली का, पुलिस का, अंधेरे का, और अगर कोई डर है, तो यह तीन तरीके हैं जिनसे हम उनकी मदद कर सकते हैं, डर से आगे जाने में, सबसे पहला स्टेप है कि हम बच्चे को खुद से सोलूशन ढूंडने दे, काफी बार बच्चे यह कर लेते हैं, इसे सेल्फ रेगुलेशन स्केल कहते हैं, अगर जान का खत्रा नहीं है, तो हमें फटा-फट भागना नहीं चाहिए मदद करने के लिए, थोड़ा इंतजार करके हम देख सकते हैं कि शायद बच्चा खुद ही आगे निकल जाए, यह लाइफ स्केल है, क्योंकि हमेशा कोई और तो रहेगा नहीं मदद करने के लिए, इसलिए बच्चें खुद से कर लें तो बहुत अच्छा, अब अगर ऐसा है कि बच्चा हमें अपने डर के बारे में खुद बता रहा है, तो हम क्या करें, अगर बच्चे ने हमें अपने डर के बारे में बताया, और हमने कहां, अरे, इसमें डरने की क्या जरूरत है, क्या बात है, यह हम हसने लगे, यह कहां कि, अरे, अरे, ऐसा कुछ नहीं होता, तो हमने बच्चे के डर को नजर अंदास कर दिया, वी completely ignored it, important बात यह है कि हम डर को बढ़ावा ना दें और उस पर लंबी बात चीत न करने बैठ जाएं। उससे भी बच्चे को लग सकता है कि उसका डर सही था। हमें उतनी ही बात करनी है जिससे हमें बच्चे का डर समझ में आ जाए। अगर बच्चे को एक मूवी देखने के बाद डर लग गया है तो हम बच्चे से पूछ सकते हैं क्या आपको मूवी देखके डर लग गया? क्या आपको लगता है कि जो मूवी में हुआ वो आपके साथ हो सकता है? यह हम डर को समझ रहे हैं बढ़ावा नहीं दे रहे हैं अब हम डर को समझ चुके हैं तो अब हमको simple plan बनाना है ये तीसरी चीज है एक simple plan जो हम बच्चे के साथ implement कर सकें अगर बच्चों को कुत्तों से डर है तो हम पहले किसी छोटे friendly कुत्ते जो कि बना हुआ हूँ उससे शुरू करेंगे उसके थोड़े पास जीने का क्या मतलब है हम अपना कोई डर बच्चों को ना दे अपने बच्चे के किसी भी डर को बढ़ावा ना दे अपने बच्चों के डर को समझे हमारे बच्चे निडर हो किसी भी चीज का confidence के साथ सामना कर सके ये हम इन छोटी छोटी बातों से इंशीور कर सकते हैं, सुनिक्षिद कर सकते हैं और सबसे बढ़िया तो ये हो कि उल्टा हो सकता है हो सकता है कि आपका बच्चा कुते बिल्यों से खेलने लग जाए और शायद आपको भी आपकी डर से चुटकारा दिला दे एक बच्चा जो डर से परे हो वो ही सो शेतानी कर सकता है लेकिन बच्चे शेतानी क्यों करते हैं आईए जानते हैं अगली चैप्टर में शेतान बच्चे की जिग्यासा आप घर से काम कर रहे थे और आपका बच्चा भी विजी था बिजी था मतलब कहीं और उस दिन आपके बच्चे ने आपके लिए एक ड्रिंक बनाई थोड़ा पानी लिया उसमें नमक डाला फिर चीनी डाली फिर हल्दी भी डाल दी फिर चमच से गुमाया तो पानी इधर उधर भी किर गया फिर वो ड्रिंके ग्लास में लेके आपके पास आया स्मायल किया और बोला पापा ये पियो आपने मना कर दिया लेकिन बच्चे ने बोला पियो पियो पापा पियो पियो आपने एक घूंट पिया और देखा अरे ये तो बहुत कड़वा है आप किचन की तरफ भागे नॉर्मल पानी पीने के लिए और वहाँ देखा हल्दी, पानी, चीनी, नमक सब फैला हुआ है आपका पारा पूरा बढ़ गया और आप बच्चे पर चिला दिये ऐसी घटना, ऐसा कुछ सिनेरियो हर घर में होता है कभी-कभी हर रोज होता है बच्चे शरार्ती होते हैं मस्ती करते हैं शेतानिया करते हैं तो हमें क्या करना चाहिए और हमारे इस समय चिलाने का बच्चों पे क्या प्रभाव होता है क्या असर होता है चलिए इसको समझते हैं अब इस पूरे नजरिये को एक बार बच्चों की नजर से देखते हैं, बच्चे ने देखा आप बिजी हैं, खेलने के लिए कोई नहीं है, या वो ऐसे ही बोर हो रहा था, उसने सोचा आज कुछ नया करते हैं, मम्मी पापा मुझे हर रोस दूद पिलाते हैं, आज मैं भी उनको कुछ बिना के पिलाऊंगा, तो उसने ग्लास और पानी लिया, थोड़ा पानी गिर गया, लेकिन बच्चे को उसकी फिकर नहीं है, क्योंकि वो तो कुछ बनाने में मगन है, शूगर सबको अच्छा लगता है, नमक भी, उसने दोनों डाल दिये पानी में, शायद उ सब उसने खुद से देखा और सीखा, तभी उसकी नजर हल्दी के रंग पर पड़ी, उसको लगा, अरे, यह मिलाऊंगा तो अच्छे रंग की ड्रिंक बन जाएगी, उसने शायद जिंदगी में कभी भी हल्दी नहीं चकी थी, आज पहली बार एक चुटकी या शायद अब उसको दुनिया में अपने सबसे प्यारे लोगों की याद आई, उसके मादा पिता, उसने सोचा, चलो उनको पिलाता हूँ, खूब मज़ा आएगा, मस्ती आएगी, और आशा से सब जो कचरा किया था किचन में वो भूल के, वो अपने सबसे प्रिये लोगों के पास आगे क्या हुआ, ये तो आपको पता ही है, अगर हमने उसे डांटा गुसा किया तो क्या गलत किया, भच्पन में बच्चों के पास होता ही क्या है, कुरियोसिटी मतलब जग्यासा ही तो होती है, ये जग्यासा ही है, जिसने मानव को, आदमी को आज यहां तक पहुँचाय है, जग्यासा से ही आविशकार होते हैं, दुनिया आगे बढ़ती है, जिसके पास जग्यासा है, उसका कोई दिन खाली नहीं जाता, वो हमेशा सीखना चाता है, आगे बढ़ना चाता है, और गुसा करकर हमने उस जग्यासा पर ठंडा पानी डाल दिया, बच्चा सीखा कि जिग्यासा से ज़्यादा महत्वपून है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है साफ घर मैं कोने में बैटा रहा हूँ वो ठीक है, लेकिन घर गंदा नहीं होना चाहिए हमारे स्कूल भी काफी टाइम यहीं करते हैं, हमारे जिग्यासा की योगिता को दबाते हैं हमने घर पर भी थोड़ा दबा दी, अब आपके दिमाग में जो सवाल चल रहा है वो सही है, कि इसका क्या मतल़ है, घर कितना भी गंदा करने दे, जो चाहें वो करने दे, बिलकुल नहीं, तो फिर क्या करें, इस सिचुएशन में, इस परिस्थेती में हम बहुत ही सिंपल का सकते हैं, हम बच्चे को बोल सकते हैं, अरे अच्छा है तुमने एक्सपेरिमेंट किया, लेकिन ये देखो कितना कोछ इदर उदर गिरा हुआ है, चलो इसको एकठे मिलकर साफ कर देते हैं, ये करवाना ज़रूरी है, बच्चा अब समझ गया कि मेरे माता पिता को मेरी जादा रखेगा, उसके हाथ भी छोटे से हैं, मन भी चंचल है, तो जितना रख पाएगा आज, उससे तल जादा रखेगा, क्योंकि आपने दो चीज़े की, उसको उसकी जग्यासा पे एंकरेजमेंट दिया, प्रोसाहन दिया, और घर को साफ करने वाला नियम का पालन भी किया, ये सब हम हर सिचुएशन में कर सकते हैं, हमें बस चीज़ों को थोड़ा बच्चों की नजर से देखना है, और जितना हम अपने बच्चे को ज़्यादा समझेंगे, उतना हम ये हर रोस कर पाएंगे, और सच मानिये तो हमारा ब्लड पैशर भी कम रहेगा, और हमारा संबंध हमारे बच्चे के साथ और गहरा होगा, शेतानियों और गलतियों में फर्क होता है, गलतियों का सुधार लेकिन सही से ना हो, तो भी गड़बड हो सकती है, आईए अगले चैप्टर में गलतियों के सुधार के बारे में बात करते हैं, गलतियों का सुधार, गलति लंबा लेना पड़ेगा और टाइम भी ज़्यादा लगेगा फीक से सुना करो जो मैं बता रहा हूँ अगर Google Maps ऐसा मेरे पे चलाता तो मैं तो पक्का उसको यूज़ करना छोड़ देता तो Google Maps करता क्या है अगर दाएं जाना छूट जाए तो Google Maps बस खाली मंजल तक पहुँचने का नया रस्ता आपको दिखा देता है बिना कुछ सुनाई Google Maps ने तो समझ लिया है कि उसका मकसद हमको खराब लगवाना नहीं है उसका मकसद है हमारी मदद करना हमारी मंजल तक पहुँचने में तो अब बच्चों पे आते हैं तो पहले डगमगाता रहता है तब हम उसकी घलतिया नहीं निकालते हम बच्चे को नहीं बोलते अरे तुम्हें चलना नहीं आता बैठ जाओ, रुको मैं दिखाता हूँ कैसे चलते हैं हम उसको चलने देते हैं गिरने देते हैं उसका आतमविश्वास, सेलफ outright confidence बढ़ने देते हैं उसको सहारा देते हैं उसकी और मुस्कुराते हैं तो बच्चा और मैनच करता है और चलने की कोशिश करता है और चलना सीख जाता है अब मानिये बच्चा थोड़ा बड़ा हो गया है और मैट्स में गणित में गलती कर रहा है तो यहाँ पर हमें थोड़ा गुस्सा आने लगता है अपने वर्ट से, अपने वर्ताव से, बहेवियर से कहने लगते हैं अरे तुम्हें इतनी सी चीज समझ में नहीं आती रुको, मैं बताता हूँ यहाँ पर हमें सोचना है कि जो बहेवियर हमने अपनाया था जब बच्चा चलना सीख रहा था क्या हम वही बहेवियर, वही वर्ताव, वही पेशिंट्स यहाँ पी रख सकते हैं गूगल मैप्स वाला धहर रख सकते हैं यह जिन्दगी का सच है कि सब गलतियां करते हैं तो अगर सब गलतियां करते हैं तो फिर गलतियों की तरफ हमें दोस्ती की फीलिंग आनी चाहिए क्योंकि गलतियां तो हमारी जिन्दगी भर की साथी है यह तो होती रहेंगी गलतियां होने का एक रीजन है, एक उदेश्य है, हमको सिखाना तो उनसे प्यार से हिनिपट लिया जाए तो बहतर है खुद की गलतियां पकड़ना और सुधारना एक जरूरी स्किल है जो कि हर बच्चे में होता है बच्चा खुद से चलना सीखता है, खुद से बोलना सीखता है लेकिन हमारे स्कूल कुछ इस तरह से है कि टीचर का काम हो गया है गलतियां पकड़ना इसलिए बच्चे खुद से गलतियां सुधारने का स्किल धीरे धीरे हो बैठते हैं क्योंकि गलतियां तो टीचर पकड़ ही लेगी और गलतियां ना करने के चकर में बच्चो का सीखना भी काम हो जाता है लेकिन हम घर पर गलतियां पकड़ने और सुधारने वाले स्किल को जिन्दा रख सकते हैं स्किल से बच्चो में बहुत confidence आता है, आतम विश्वास आता है कि मैं खुद कर सकता हूँ गलतियां हमें अपने बच्चों से दूर करती हैं लेकिन प्यार से किया हुआ गलतियों का सुधार हमें बच्चों के और करीब ला सकता है बच्चे के मन में ये नहीं जाना चाहिए कि मुझे कोई गलतियां नहीं करनी लाइफ में कि या गलती हो गई तो क्या होगा ये होना चाहिए कि इतना मुझे आता है मैं कर सकता हूँ मैं गलतियां करता हूँ लेकिन उनको ठीक करने की स्किल भी रखता हूँ इसलिए मैं लाइफ में कुछ भी सीख सकता हूँ कुछ भी बन सकता हूँ कुछ भी कर सकता हूँ ये भावना हमारे बच्चे के मन में रहे इसके लिए हमें अपने बच्चों के लिए Google Maps की तरह बनना है एक तरह का बच्चा अगर आपने कभी बच्चों पर ध्यान दिया है तो आपको लगा होगा कि हर बच्चा अलग है different है कोई ज़्यादा शरारत करता है तो कोई चुपचाप रहता है कोई हलका सा हाथ लगाने पर रोने लगता है कोई दर उदर भागता रहता है हर बच्चा अलग होता है इस नजरीय से देखेंगे तो ये सच है कि हर बच्चा अलग होता है अनोखा होता है किसी दूसरे के समान नहीं लेकिन मैं आपसे कहना चाहता हूं कि दुनिया में एक ही तरह का बच्चा होता है सिर्फ एक तरह का लेकिन उसके बारे में बताने से पहले मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि कोई भी आदमी जिसको आप सफल मानते हूँ कामयाब मानते हूँ कि उसने कुछ किया है जिन्दगी में ऐसे सारे लोगों में क्या समानिता है क्या similarity है सोचिये जरा कि क्या चीज है जो इन सब सफल लोगों में होती है जो मैंने देखा है वो ये है कि सब सफल लोग किसी भी काम को पूरे ध्यान से करते है वो उस काम को काफी सालों सक करते है उनको वो काम करके खुशी मिलती है ठकावट मैसूस नहीं होती सफल लोगों का ये रहस से आपने देखा होगा अब हम वापिस जाते हैं उस लाइन पर जो मैंने आपसे पहली कही थी कि दुनिया में एक ही तरह का बच्चा होता है जब किसी भी बच्चे को कोई ऐसा काम मिल जाए जो उसको इंटरस्टिंग लगे और वो उसमें खो जाए तब हमें वो बच्चा दिखता है ये बच्चा हर बच्चे के अंदर है जिसके भी बोड़ी, माइन, डेवलप्मेंट में कोई नुक्स नहीं है, नॉर्मल है उसके अंदर ये बच्चा छिपा हुआ है पेरिंटिंग का एक बड़ा लक्षे ये है उस बच्चे को बाहर निकलना वन काइंड अफ चाइल को दूनना ये लक्षे पाने के लिए हमें जादा मेहनत करने की जरूरत नहीं बलकि कम मेहनत करने की जरूरत है बच्चे को कम रूकने की कम तोकने की उसकी जग्यासा को जिन्दा रखने की उसको सिखाने की नहीं बलकि उसकी खुद से सीखने की आदत को बरकरार रखने की छोटे बच्चों के लिए काम होता है चलना या बोलना सीखना कोई ने सिखाता नहीं है आप कितनी भी कोशेश कर लें कि बच्चा बोलना ना सीखे पर बच्चा बोलना सीखी जाएगा चलना सीखी जाएगा ऐसे ही जब बच्चे थोड़े बड़े हो जाते हैं तो उनको अलग-लग काम की तरफ अट्राक्शन होता है यह attraction हम किसी भी बच्चे में बोल कर नहीं ला सकते कह कर नहीं ला सकते कि ध्यान से देखो यह खुद से आता है क्योंकि यह हमारे तन और मन की जरूरत है कि बच्चा कोई काम की तरफ अकर्शित हो This is needed by our body and mind बच्चे तो cartoon की तरफ भी attract होते हैं लेकिन वो useful नहीं है क्योंकि उसमें हमारी body, हमारे हाथ, हमारे दिमाग यूज नहीं हो रहा है हमें चाहिए अपने हाथ से किया हुआ काम जिसमें बच्चे का दिमाग भी इस्तमाल हो रहा हूँ कभी भी अगर आप बच्चे को देखें किसी चीज पर ध्यान केंद्रित करते हुए तो disturb न करें उसका ध्यान कहीं लगा हुआ है लगा रहने दे कभी आप उसके साथ बाहर जाएं सेर करने के लिए और बच्चा रुख जाए किसी चीज को टच कर रहा है, देख रहा है उसे देखने दे, जल्दबाजी न करें ध्यान के इंद्रित होना ही सफलता की सीड़ी का पहला कदम है पेइंग अटेंशन is the first step to success और यहर बच्चे में possible है, संभव है किस चीज में ध्यान लगेगा, यहर बच्चे के लिए different होगा और यह ध्यान खाली वो बच्चा खुद से लगा सकता है लिकिन यह ध्यान लगाने के लिए environment, वातावरन उसके parents, schools, teachers, दादा-दादी, नाना-नानी दे सकते हैं आप अपने बच्चे को सफल देखना चाहते हैं, खुश देखना चाहते हैं यह possible है, इसका सबसे असान रस्ता है, one kind of child के साथ, हर बच्चे के साथ विडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद अपना बहुमूले feedback कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें